नमस्कार दोस्तों, VLE Society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज वीडियो में बात करेंगे मुख्यमंत्री kanya sumangala yojana के बारे में, जिसके भीतर जो है बेटियों को प्रोत्साहित करने के लिए उनकी पढ़ाई लिखाई पे लोग जो है खर्च करें, उनको पढ़ाएं लिखाएं, इसके लिए पंद्रह हज़ार रुपये तक का भुगतान करती है। तो इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है और कौन-कौन सी लोगों को इसका लाभ मिलेगा, किस किस एज पे लड़कियों को किस तरीके से पैसा मिलेगा इसके भीतर, उसके बारे में डिटेल से बताएंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ बाकी दोस्तों को पहुंचाना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी अगर आपको इस योजना से संबंधित कोई भी क्वेश्चन है तो VLE Society mobile app पे भी आप हमसे बात कर सकते हैं, ठीक है। तो बिना देर किए हुए दोस्तों मैं लिए चल रहा हूँ सिंपली से आपको kanya sumangala yojana की ऑफिशियल वेबसाइट पर। और यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। और साथ ही दोस्तों इस योजना के भीतर अगर आपको कोई भी परेशानी आती है तो उसके ऊपर मैंने डिटेल आर्टिकल लिख दिया है kanya sumangala yojana registration online का, जिसके भीतर स्टेप बाय स्टेप चीज़ें करके दिखाई भी हैं। और साथ ही वहाँ पे क्या-क्या इसके भीतर बेनिफिट्स मिलते हैं, क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, कौन-कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, किस तरीके अप्लाई करना है, वो पढ़ने के लिए आप यहाँ पे आ जाइएगा। लेकिन अभी मैं यहाँ पे और लाइव आपको करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पे सिंपली से योजना की वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे नागरिक सेवा पोर्टल का ऑप्शन दिया रहेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो लॉगिन आईडी पासवर्ड पूछेगा, तो इस तरफ देखोगे तो आप नियम और शर्तें और यहाँ पे देखो एग्री करके कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे जब आप अप्लाई करेंगे तो कई लोगों का कन्फ्यूज़न है, माता पिता कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, लड़की खुद अपना करवा सकती नहीं करवा सकती, तो सेल्फ भी हो सकता है और माता पिता में से जो भी है वो करवा सकते हैं, या गार्जियन कोई नहीं है तो उनमें से गार्जियन भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे जैसे मान लेते हैं अभी माता करवा रही है तो यहाँ पे एक वर्किंग मोबाइल नंबर आपको डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आवेदक का, यानी कि जो भी यहाँ पे आप सेलेक्ट कर रहे हैं उनका नाम रहेगा यहाँ पे, और नाम डालने के बाद यहाँ पे उनका अगर कोई लास्ट नेम है वो डाल दीजिएगा। और फिर यहाँ पे उनके जो भी फादर या हस्बैंड का नाम है वो रहेगा। और फिर यहाँ पे टोटल आपको कितने बच्चे हैं फैमिली में वो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल दो बच्चों तक ही इसका लाभ मिलता है, लेकिन सेकंड डिलीवरी में अगर जुड़वा बच्चे हैं तो यहाँ पे थ्री भी आपको मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि एक बच्चा है तो एक सेलेक्ट करेंगे, और यहाँ पे अगर आप दो सेलेक्ट कर रहे हैं तो कितने लड़के हैं कितनी लड़कियाँ हैं ये भी आपको डालना पड़ेगा। तो अभी के लिए जैसे एक लड़की ही है तो यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेते हैं। और फिर यहाँ पे आपको जो है एरिया कहाँ पे आप रह रहे हैं, शहर में रह रहे हैं, गाँव में, गाँव में रहेंगे तो रूरल, शहर में रहेंगे तो अर्बन, ठीक है। फिर यहाँ पे आप जिस ज़िले में रहते हैं वहाँ का आपको सिलेक्शन कर लेना है। फिर आपका जो भी ब्लॉक लगता है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, और यहाँ पे आपका जो भी ग्राम पंचायत लगता है वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। और ये जो भी विलेज है, जैसे ग्राम पंचायत होता है, कभी-कभी दूसरा होता है, गांव कुछ दूसरा होता है, तो इस तरीके से आप ये फिल कर लीजिएगा, ठीक। और यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बना लेना है जिसके माध्यम से आपको इसको लॉगिन करना है। और यहाँ पे आपको I am resident पे टिक कर देना है, एनुअल इनकम मेरी तीन लाख से कम है इस पर टिक कर देना है। और ये कैप्चा कोड डाल के आपको यहाँ पे सबमिट और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है।
करने के बाद जो मोबाइल नंबर पे आपके ओटीपी आएगा वो ओटीपी यहाँ पे डाल देना है और ऊपर ये जो कैप्चा कोड दोबारा से आपको दिखेगा वो कैप्चा कोड डालने के बाद आपको वेरीफाई एंड साइन अप पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने किस तरीके का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल का मैसेज आएगा और ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको कॉपी कर लेना है और आपने जो पासवर्ड बनाया था उस पासवर्ड के साथ में इसको अब लॉगिन कर लेना है। आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा जहाँ पे आपका जो भी मदर नेम या जो भी अपने पेरेंट का नाम लिखा होगा उनका नाम हिंदी में लिखने के लिए आएगा। वो नाम हिंदी में लिखने के बाद अब देखिए यहाँ पे फादर्स नेम जो है उनका, उसको आपको इंग्लिश और हिंदी में दोनों में लिखना है और साथ ही वहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा अलाइव और नो मोर। अगर जीवित हैं तो अलाइव पे टिक करना है, अदरवाइज नो मोर पे आपको टिक करके आगे बढ़ना है। जानकारी भरने के बाद अब आपको यहाँ पे आ जाना है बैंक डिटेल्स पे। तो सबसे पहले जिस व्यक्ति का भी आप अकाउंट लगा रहे हैं उसका खाता किस जिले में है वो सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे किस बैंक में उसका अकाउंट है वो सेलेक्ट करना है। बैंक का नाम सेलेक्ट करने के बाद ब्रांच यानी कि एफएसओ कोड की डिटेल आपको सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको बता दें कि यहाँ पे अकाउंट किसी भी का लग सकता है, माता पिता या बच्ची जो लड़की है उसका स्वयं का भी खाता आप लगा सकते हैं। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें करने के बाद अब अकाउंट होल्डर नेम डालना है कि किसके नाम से वो अकाउंट है। ये डालने के बाद आपको जो है खाता संख्या डालनी है और ब्रांच का नाम कि कहाँ पे अकाउंट है वो आपको लिख देना है और उसके बाद उसकी कॉपी अटैच करनी है। करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का डिटेल अपडेटेड सक्सेसफुली का मैसेज आ जाएगा और यहाँ पे फिर आपको जो डैशबोर्ड खुलेगा वहाँ पे चाइल्ड वन को ऐड करने के लिए यानी पहले बच्चे को ऐड करने के लिए ऐड बेनिफिशियरी पे क्लिक कर देना है। बाद जो पेज खुलेगा वहाँ पे आपको बच्ची का नाम डाल देना है इंग्लिश में और फिर हिंदी में, ठीक है। उसके बाद बेनिफिशियर स्टेटस में आपको सेलेक्ट करना है कि अगर बच्चे का जन्म हुआ है तो उसका आप बायोलॉजिकल सेलेक्ट करोगे और अगर गोद लिया गया गया है तो अडॉप्टेड, ठीक है। डालने के बाद अब आपको बच्ची की डेट ऑफ बर्थ, जन्म का स्थान में ज़िले का नाम जहाँ पे भी इसका जन्म हुआ है और कैटेगरी में ओबीसी, एससी, एसटी, जनरल जो भी है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। और फिर उसकी स्पेसिफिक जात, जैसे अगर मैं एससी सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे उनकी जात क्या है, जैसे कि चमार, तो इस तरीके से आपको स्पेसिफिक जो जात है वो लिख देनी है। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको एड्रेस फिल कर देना है, जैसे कि यहाँ पे पिन कोड और आपका जो भी मकान संख्या, गली वगैरह है, स्पेसिफिक जो भी जानकारी है वो डालने के बाद अगर आपका परमानेंट और करंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे जो टिक वाला ऑप्शन दिया है इसको टिक करके आपको सिंपली से सबमिट कर देना है। करते ही आपके सामने आपका जोड़ा वगैरह बेनिफिशरी जुड़ जाएगा और उसके सामने अप्लाई करने का ऑप्शन लिख के आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसकी बच्ची जो भी है उसके लिए कन्या सुमंगला का फॉर्म अप्लाई करने के लिए अप्लाई पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो बेनिफिशियर का एलिजिबिलिटी स्टेटस होगा वो दिख जाएगा कि कौन कौन सी स्कीम के लिए, जैसे जन्म के बाद दो हज़ार रुपये मिलते हैं, टीकाकरण के बाद एक हज़ार, इनके किसके लिए एलिजिबल है, जिसके लिए भी एलिजिबल है उसके सामने आपको ग्रीन कलर का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई के सामने शपथ पत्र डाउनलोड करने का ऑप्शन दिखेगा, जिसे आपको दस रुपये के स्टाम्प पे प्रिंट करवाना है। ये पेज आप कस्टमर को प्रिंट करके भी दे सकते हैं कि नज़दीकी तहसील से जाके वो अपना स्टाम्प पे प्रिंट करवा के ले आए, क्योंकि ये आपको अपलोड करना पड़ेगा अपना ये फॉर्म आगे का प्रोसीजर कंप्लीट करने के लिए। Here to apply पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक बार फिर से रजिस्ट्रेशन डिटेल को अपडेट करने का ऑप्शन खुलेगा, जहाँ पे कुछ भी अगर आपको करेक्शन करना है तो यहाँ करेक्शन कर सकते हैं, अदरवाइज I am agree और अपडेट पे क्लिक कर देना है। आपके पास बेनिफिशियर का और उसके पेरेंट्स का पूरा डिटेल दिख जाएगा और यहाँ पे आपने जिस भी श्रेणी के लिए अप्लाई किया है उसकी डिटेल दिखेगी, साथ ही उनका एड्रेस डिटेल भी दिख जाएगा और साथ ही साथ में कितने बच्चे हैं, किसके लिए कौन एलिजिबल है नहीं है वो दिख जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पे देखो क्या आप रजिस्ट्रेशन के समय दिए गए बैंक खाते के साथ जारी करना चाहते हैं तो येस अगर करेंगे उसी के साथ में रहना है, अदरवाइज दूसरा खाता संख्या लगाना चाहते हैं तो नो पे करेंगे, दूसरा अकाउंट लगा देंगे। तो अभी हमें उसी के साथ जाना है तो येस पे क्लिक करेंगे और अब जिस भी श्रेणी के लिए आपने अप्लाई किया उसके अकॉर्डिंग कुछ ऑप्शन पूछे जाएंगे, उससे रिलेटेड डिटेल पूछी जाएंगी। जैसे हमें टीकाकरण के लिए पूछा जा रहा है तो सारे टीके लग गए हैं तो यहाँ पे मैंने सारे ऑप्शन टिक कर दिए हैं। और अब यहाँ पे ये टीके कहाँ पे लगे हैं, कौन से केंद्र पे लगे हैं, कौन से अस्पताल में लगे हैं, उस अस्पताल का एड्रेस क्या है, वो सारी जानकारी यहाँ पे भर देनी है। करने के बाद अब आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट अटैच का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे जिस भी कैंडिडेट का आप अप्लाई कर रहे हैं सबसे पहले तो उसकी फ़ोटो लगाएंगे किस तरीके से, और उसकी एक इस तरीके से फैमिली फ़ोटो लगेगी जिसमें अभिभावक और जितने भी बच्चे हैं, तो अगर दो हैं तो दोनों के बच्चों की लगेगी। और फिर उसका जो आपको मैंने स्टाम्प पेपर पर बताया था वो वाला एफिडेविट लगेगा। यहाँ पे पेरेंट्स का यानी कि माता ने रजिस्ट्रेशन करवाया है तो माता का जैसे आधार लगेगा, पिता का आधार लगेगा और फिर उनका जो एड्रेस प्रूफ लगेगा। तो एड्रेस प्रूफ में नॉर्मली आप पेरेंट्स का ही आप आधार कार्ड या बैंक पासबुक जो भी सेलेक्ट करना चाहो वो लगा सकते हो। और ये चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद जब अपलोड पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सारे टिक लग जाएंगे और इसी के साथ में सबमिट पे क्लिक करोगे तो एक इसका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, प्लस आपको एक प्रिंट आउट मिल जाएगा। जो भी कैंडिडेट है अगर आप अपने लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो अपने पास रख लीजिएगा, अदरवाइज जिन्होंने भी आपको अप्लाई करवाया है उनको दे दीजिएगा। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, टीम आपके यहाँ पे विजिट के लिए आएगी, आपका वेरिफिकेशन करेगी और सारी चीज़ें सही होने पर आपका पैसा जो है सीधे आपके खाते में आ जाएगा जो भी आपने रजिस्ट्रेशन के समय दिया है। लेकिन अगर उसमें कुछ करेक्शन होता है तो आप यहाँ से अपडेट भी कर सकते हैं दोबारा से, और उसका स्टेटस भी आपको देखो रिपोर्ट सेक्शन के भीतर चेक स्टेटस का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक करते रह सकते हैं। ठीक है, तो आशा करता हूँ दोस्तों video अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा तो video को लाइक करने के साथ सभी दोस्तों में जरूर पहुँचाएगा। मिलते हैं किसी नए video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।